दोस्तों गूड इवनिंग सस्रीकाल आप सभी का स्वागा थे सेसन में और मैं आपके लिए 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 बैंकिंग और फाइनिसल अवेरनेस के लिए important MCQ तो आज तारीक है 22 जुलाई 2021 और मैं आज आपके साथ डिसकस करूँगा एक तो mixed MCQ दूसरा ATM based MCQ तो ATM के उपर बेस मैं पढ़ा रहा हूं और Unacademy पर मेरा code है ARS50 और Unacademy पर मुझे follow करना मत भूलेगा आप सभी से request है ठीक है तो आप सभी को बता दें कि जितने भी लोग class में आ गया है आप एक बार मेरा time table देख लिए class schedule देख लिए कि कौन कौन सी class कितने बज़े आपके लिए उपलब सभी का स्वागत है session में तो morning 8 a.m. पर मैं पढ़ाता हूं daily current efforts let's crack bank exam पर और इसके बार 10 a.m. पर मैं पढ़ाता हूं banking topic wise क्या पढ़ाता हूं banking पढ़ाता हूं topic wise कैसे पढ़ाता हूं topic wise ठीक है theory आप यहाँ पर free special class पर सकते हैं 5 बज़े मैं आपके लिए free special class में GA mock लेके आत हूं और उसी में आपको explanation में concept भी समझाता हूं क्या समझाता हूं concept भी समझाता हूं तो आप मेरी classes को follow कर सकते हैं on academy पर top educators के batch अभी recently start हुए 14 जुलाई 2021 से कब से start हुए 14 जुलाई 2021 तो जितने भी new batch हैं वो इस week में अभी आए है new batches जितने भी हैं वो इस week में अभी आए ह तो आप फड़ाफ़ subscription ले सकते हैं और जो सकते हैं हमारे साथ हमारे plus courses में on academy is the best platform for bank preparation exam तो आपको बता दे on academy best platform में क्यों है 30 plus batch every month आपके लिए आते हैं 40,000 घंटे का recorded content है 20,000 practice question है 70 plus faculty पढ़ा रहे हैं और 98% candidates का विश्वास है तो आपको बता दे जो latest batch है SBA clerk के लिए वो अ सा batch, accelerator batch आप सभी के लिए आ चुका है और strong lineup of batches available है इस समय आपके लिए bank exams के लिए target SBA PO, IBPS PO, accelerator batch और SBA clerk 2021 batch, run budget CT batch भी आपके लिए available है ठीक है तो आप सभी को बता दे कि IBPS के देखे तीन exam में समय लगें तो State Bank of India का, इसके बाद RRB Region Rural Bank का और फिर IBPS का, तो कुल बिलाके ज आप हैं, दो exam में आप हैं, एक exam में आप हैं, तो यह 5 exam, 5 exam के लिए आपके लिए बिलकुल तैयारी बिलकुल कहते हैं कि सिर पर खड़ी है कि आपको तैयारी करने और इन exam में participate करना है तो फड़ा फड़ा आपको जो बैच अच्छा लगता है वो आप जॉइन कर सकते हैं, Unacademy Live Combat upcoming bank exam के उपर based every Sunday 10 a.m. पर आपके लिए organize किया जाता है जहाँ पर 36 questions 50 minutes में आपको करने होते हैं और यह questions यानि यह जो combat है यह Hindi और English bilingual available होता है और यहाँ पर जो scholar से जो pool price है जीतने के लिए वो है एक करोड रुपय का scholar से pool price ठीक है इस समय बैंक का promise offer चल रहा है जहाँ पर हम एक साल के subscription पर 4 month additional 2 year के subscription पर 6 month additional आपको subscription मिल ला है और एक साल का subscription है मातर 5850 रुपय में ठीक है इसके साथ आपको बता दें कि जो लोग CT की preparation कर रहे है common interest test की तयारी कर रहे है उनके लिए भी एक खुसकबरी है उनके लिए 21% का off है biggest off और 6-6 month का additional आपको क्या मिलेगा validity मिलेगी price high को इसके पहले आप सभी लोगों से मतलब एक information है कि आप लोग join कर लीजे हमारे plus course जहाँ पर आपको use करना है code ARS50 अब ARS50 का use अगर करेंगे तो आपको मिलेगा extra discount आपके सरका code है तो जुलाई के 3 offer है आर भी introductory offer भी है और आपक ठीक है तो अगर आप 12 months और 24 months का subscription लेते हैं तो आपके upcoming जितनी भी exam में सभी exam याँ पर क्या हो जाएंगे और आप use करेंगे ARS50 code जिससे आपको मिल जाएगा extra discount क्या मिल जाएगा extra discount क्या मिल जाएगा extra discount मिल जाएगा ठीक है तो चलिए start करते हैं अपनी class को let's crack it all set चलिए फटाफट पहला question आपके सामने ये रहा पहला question आपके सामने ये रहा फटाफट सभी को answer देना है दोस्तों देखे question आपके सामने आगा है और आज का session बहुत interesting रहने वाला है कैसा रहने वाला है आज का session बहुत जादा interesting रहने वाला है तो आप सभी लोग फटाफट participate करना शुरू कर दीजे और देखिए सुसीला जी भी आ गई है रिहु जी भी लबली जी भी रंजन जी भी दिसा जी भी तो सभी को पहले तो गुड़ीवनी वेलकम और आपका स्वागत है अनकेड़ी के स्प्लिट फॉर्म पर चली पहला कोश्चन आपके सामने पहला कोश्चन आ पहला बैंक है भारत में पहला बैंक कौन सा है जिसने ATM की सुरुवात की है फटा-फट आंसर दीजे दोस्कों सभी को आंसर देना है भारत में पहला बैंक जिसने ATM की सुरुवात की है फटा-फट बताईए तो पहला ऑप्सन है SBI, HSBC, IC, ICI Bank और BOB Bank या Access Bank चलिए फटा- आंसर आ गया, जिसा जी ने HSBC आंसर दिया है और अनिकेत साफ ने गूड इबनिंग लिका राजन जी ने अंसर दिया है अमन्दीप सिंग ने बी और अनिकेत सर ने भी टो बिलको सही आंसर है पहला ATM जो भारत में स्थापित किया गया, वह कौन सा किया गया, किस बेंक ने क पहला ATM established किया गया था इंडिया में, चलिए, पहला question बहुत जबर्दस्त आंसर दिया है, एक बार share or like भी कर दीजेगा, where is the first IndyCast ATM was inaugurated, पहले IndyCast ATM का उधगाटन कहां किया गया, महराष्ट्रा, मध्यप्रदेश, उत्तरप्रदेश, केरला और विहार, चलिए, फड़ा-फड़ आंसर देना है दोस्तो, सभी दोस्तों को फड़ा-फड़ आंसर देना है, तो पहला IndyCast ATM कहां पर उधगाटन किया गया, चलिए, महराष्ट, मध्यप्रदेश, उत्तरप्रदेश, केरला, बिहार, अब इस कोश्चन का आंसर देने के पहले आपको ये पता होना चाहिए, के IndyCast किस टाइप का, IndyCast किस टाइप का ATM है, ठीक है, ब्राउन लेवल, वाइट लेवल, ओरेंज लेवल, ग्रीन लेवल या पिंक लेवल, तो किस टाइप का ATM है, ये अगर आपको पता होगा, तो आप फड़ा-फड़ा आंसर दे देंगे, चलिए, तो आपको बता दू मैं सबसे पहले जो IndyCast ATM, देखे, यहाँ पर दिसा ने आंसर दे दिया, ए, महरास्च्टा, चलिए और सभी का आंसर ंछ का आंसर भी देख लेते हैं, सभी ने ए आंसर दे दिया, तो बिल्को सही आंसर है, पहला महरास्टा, बिल्को सही आंसर, देखे, जो IndyCast is, कौन स का पहला भारत का पहला पहला वाइट लेवल एटियम है कैसा लेवल है वाइट लेवल ठीक है वाइट लेवल एटियम है डबलू एले कहा जाता है ठीक पहला वाइट लेवल एटियम है और ये कहां पे लगाये गया था पहले थाने में कहां पे लगाये गया थाने में लगाय IndieCast, ठीक है, तो ये समझ में आगया होगा, सभी को समझ में आगया होगा, well done, बहुत बढ़ी है मेरे दोस्तों, क्या answer दिया, देखे, अब first IndieCast ATM was inaugurated in चंद्रपाडा, rural village in थाने, थाने का एक गाओं है, चंद्रपाडा, यहाँ पर establish किया गया, थाने कहा का district है, महरास्पाय का, ठीक है, अब आपको बता दें, white level ATM के बारे में, white level ATM होता क्या है, यह आपको पता होना चाहिए, कि what is the white level ATM, देखे, जब भी हम white level, अनुकृती जी इंडीकेस मतलब, इंडीकेस इनका एक product है, इनके product का नाम है, इंडीकेस, इंडीकेस, जो ATM है, यह product का नाम है, जो white level ATM चला Tata का, उसका नाम है, ठीक है, white level ATM, white level जो ATM है, किसका Tata का, ठीक, अब white level ATM होता क्या, यह भी समझे लो, देखो, ऐसे ATM, जो ATM बैंक नहीं चलाते, या चलाती है NBFC तो ऐसे ATM जिनको NBFC के द्वारा चलाया जाता उन्हें WLA कहा जाता यानि white level ATM कहा जाता इतना समझ में आ गया उन्हें white level ATM कहा जाता इतना समझ में आ गया अब अगर कोई company white level ATM के लिए license लेना चाहती है क्या लेना चाहती है license लेना चाहती है तो उनको license मिल है क्या होनी चाहिए 100 करोड की paid up capital requirement होगी यानि कोई भी NBFC भारत में white level ATM का license ले सकती है बट 100 करोड के paid up capital के साथ license मिल जाएगा अब अगर कोई विदेसी व्यक्ति अगर कोई विदेसी company भारत में अगर कोई विदेसी company भारत में खोलना चाहती है भारत में white level ATM खोलना चाहती है तो खोल सकती है क्योंकि यहां पर FDI FDI कितना है 100% कितना है 100% ठीक है तो पहला point का लिखा है white automated teller machine set up owned operated by non banking entities non banking entities वो entities होती है जो bank ना हो और पैसे का लेंदिन कर रही है तो उनने कहा जाता तो जो NBFC ATM चलाती है उनने कहा जाता है white level ATM पहला point दूसरा 2015 सेतंबर 2015 में white level में जो FDI कितना percent कर दिया गया 100% ठीक है और अगर कोई भी NBFC white level ATM खोलना चाहती है तो कितने करोण की paid up capital होनी चाहिए 100 करोण की ठीक है आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा यह question अगला question आपके सामने यह रहा चलिए भारत का सबसे उचा ATM इस्थित है तो आपको बताना है भारत का सबसे उचा ATM कहां पर इस्थित है फड़ाफट ले सिक्किम लगदाक ले सिक्किम लगदाक only be or none of the above चलिए फड़ाफट आंसर देना है भारत का सबसे उचा ATM कहां इस्थित है चलिए भारत का सबसे उचा ATM कहां इस्थित है फड़ाफट बताईए भारत का सबसे उचा ATM चलिए फड़ाफट आंसर देना है दोस्तो भारत क सबसे उचा ATM, ले सिक्किम लगदा, only be none of the above, तो इसका सही आंसर है सिक्किम, भारत का सबसे उचा ATM कहां पर लगा है, सिक्किम, सिक्किम is the right answer, देखे, 12 December 2003, UTI Bank, inaugurated the ATM at Thegu, near the Nathula Pass, ठीक है, सिक्किम, इंडिया's highest ATM, तो भारत का highest ATM कहां पर लगा है, अंकित जी, इसका सही आंसर है, सिक्किम, सिक्किम is the right answer, सिक्किम is the right answer, ठीक है, सिक्किम is the right answer, भारत का सबसे उचा ATM है, वो लगा हुआ है, नाथूला पास पर सिक्किम भारत का, लेकिन अगर कोई पूछे के, वर्ल्ड का सबसे उचा ATM, वर्ल्ड का सबसे उचा ATM, पाकिस्तान चीन बॉर्डर पर लगा है, पाकिस्तान चीन बॉर्डर पर खुंजराब, खुंजराब पास है, जहां पर 15,397 फीट, अब अब, समुदर तल से 15 13,397 फीट की उचाई पर एक ATM लगा है, पाकिस्तान चीन बॉर्डर पर, खुंजराब जगा है, खुंजराब पास, तो भारत का सबसे उचा ATM कहां पर है, नाथूला पास में, और वर्ल्ड का सबसे उचा कहां पर है, खुंजरेब पास में, खुंजराब पास, ठीक है, चल ATM का फुल फॉर्म क्या होता है, फड़ा पड़ बताईए सभी लोग, तो ATM का फुल फॉर्म, आटोमेटिक टेलर मसीन, आटोमेटिक टॉकिंग मसीन, आटोमेटिक टेलिंग मसीन, आटोमेटिक टॉक मसीन या बंगलादेश, चलिए, फड़ा पड़ा आंसर देना है, बंग बिलको सही answer है और इसका सही answer है automated teller machine बिलको सही answer है automated teller machine ठीक है और रंजन कुमार जहाँ साब ने भी ए answer दे दिया well done मेरे दोस्तों आप लोगों का प्यार appreciation बहुत important है आप लोग 100% accuracy से answer देते हैं चलिए अगला question आपके सामने ये रहा white level ATM का अर्थ क्या अभी मैंने आपको what is the meaning of white level ATM which option is the correct फटा फट बताईए white level ATM का अर्थ क्या है इन मैंसे white level ATM के लिए answer क्या है फिलको सही automatic teller machine is the right answer चलिए white level ATM का मतलब क्या है what is the meaning of white level ATM फटा फट बताईए दोस्तों the ATM carries logo of RBI the ATM does not have any bank logo C, B और D, A और none of these चलिए फटा फटा फट आंसर दीजे यहाँ पर B आंसर दे दिया है सभी ने अनुकृती ने B आंसर दे दिया है राजन जी ने भी आंसर दे दिया है अंकित जी ने भी आंसर दे दिया वेल्डन बहुत बढ़िया तो आप सभी को बता दें कि the right answer is ATM does not have any bank logo देखो फटा दो परकार के ATM एक white level ATM होता है और एक brown level ATM ह समझ गाये दो कौन चलाते बैंक जो ATM चलाते एं वन्हें काहतां जाता ब्रांग लेवल ऐटेम इन्दी में को आप चलाते हो पैसा ने गाले बैंक स कूप लिखा होती है वो third party होती है ATM किसका होता बैंक का होता और जब white level ATM की बात करें तो यहां पे सब कुछ क्या है third party है बैंक का इसमें कोई संबंद नहीं होता ठीक है इसमें जो पैसी की विवस्ता करते हैं वो promoters करते हैं जो बैंक इनको promote कर रहा होगा वो bank इनको कैस की विवस्ता करेगा ठीक है तो be is the right answer well done बहुत बढ़ी है चलिए अगला question निम लिखित मैंसे कौन सा bank mobile ATM प्रदान करने बाला भारत का पहला bank है तो mobile ATM तो समझते होंगे न when की उपर जो ATM लगा रहता है आज यहां खड़िये वेंकल वहां खड़िये यानि जो ATM मूब कर सकते हैं उन्हें कहा जाता है mobile ATM तो आपको बताना है कि कौन सा bank है जिसने सबसे पहले mobile ATM लाँच किया चलिए फड़ा फड़ बताईए सबसे पहले डी आंसर दे दिया वेल डन अनुकृती टंडन ने डी अंके जी ने डी सभी ने डी आंसर दे दिया बहुत बढ़िया तो सबसे पहला mobile ATM आइसीए से बैंक ने ही लॉंच किया वेल डन क्या बात है और आपको बता दें 2020 में 2020 में mobile ATM इंट्रोड्यूस किया किसने SDFC बैंक ने किसने किया SDFC बैंक ने और अब SDFC बैंक ने पूरे देश में पूरे देश में पूरे देश में पूरे देश में मोबाइल ATM एपलाई कर दिया है ठीक है तो आपको बता दें भारत का पहला बैंक जिसने मोबाइल ATM लाँच किया उस बैंक का नाम है ICICI Bank Industrial Credit and Investment Corporation of India ठीक है तो ICCI Bank are the first to provide mobile ATM ठीक है चलिए अगला question रंजन जी ने भी सही answer दिया देखे क्या बात है निम लिखित मैंसे किस समीती ने ATM की स्थापना की सिफारिस की थी तो आपको ये बताना है कि which committee recommend for the ATM in India चलिए सराफ committee, नरसिमा committee, रंगराजन committee, सेरे committee या none of these चलिए फड़ा फड़ा answer देना है तो आपके ATM से related सभी question आज complete हो जाएंगे आज अभी complete हो जाएंगे ATM से related सभी question सभी question अभी question अभी आपके complete हो जाएंगे चलिए फड़ा फड़ा और यहाँ पर अनिकेत लिख दिया अच्छ जो mobile होता वो दूर रखा होता जिस पर हम आपके comment पढ़ रहे होते तो फड़ा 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 होता है ठीक है चलिए अगला question आगया है तो answer दीजे भाई ATM को recommend करने वाली पहली committee कौन सी है रंग राजन committee कौन सी committee है रंग राजन committee C is the right answer बिलको सही answer है C चलिए अगला question आपके सामने यह राण next question आपके सामने आगया है निमलिकित मैंसे किस ATM का प्रियोग share transaction के लिए किया जाता है share transaction के लिए कौन से ATM का प्रियोग किया जाता है चलिए which of the following ATM is issued for share transaction फड़ा फड़ बताना है चलिए lovely जी ने भी C answer दिया ता अनिके जी ने भी C answer दिया अमंदीब जी ने भी C answer दिया और दिसा जी ने भी C answer दिया था last question का अब question number 8 आपके सामने है फड़ा फड़ा आंसर देना है which of the following ATM is used for share transactions तो निमलिखित मैं से किस ATM का उप्योग share transaction के लिए किया जाता है चलिए फड़ा फड़ा आंसर दीजिए yellow ATM, orange ATM, green level ATM, pink level ATM या red level ATM चलिए फड़ा फड़ सभी को answer देना है दोस्तों इन मैंसे किस ATM का प्रियोग share के transactions में किया जाता है चलिए फड़ा फड़ा आंसर देना है कि सवी लोगों को answer देना है दोस्तों सभी को answer देना है औरेंज, orange answer दे दिया यहाँ पर orange बिल्को सही है औरेंज क्या बात है सबसे पहले अनुकृति जी ने आंसर दिया है फिर अनुकृति जी ने आंसर दिया है फिर अनुकृति जी ने औरेंज बना दिया अमंधीप जी ने भी आंसर दे दिया क्या बात है बिल्को सही बात है औरेंज औरेंज एटियम तो जो औरेंज लेविल ए e-commerce के लिए किसके लिए e-commerce के लिए यूज किया जाता हैечно-चैisure फिक है E-Stewn के लिए पर फैसिलिटी के लिएक लिए ठीक है फिर green level क्या होता ये एग्रिकल्चर एग्री कल्चर एग्रिकल्चर रिलेटड एग्रिकल्चर रिलेटड desperate related transaction जितने भी होते हैं, agriculture related जो transaction होंगे, transaction होंगे, उनके लिए use किया जाता है, green level ATM, फिर आता support pink level, pink level ATM, वो ATM होता है, जहांपर women's को facility दी जाती है, किसको women को facility दी जाती है, क्या दी जाती है, facility दी जाती है, ठीक है, woman को जहाँ पर facility दी जाती है, तो उनको कहा जाता है pink level ATM, red level ATM, कुछ नहीं होता है, ठीक है, कुछ नहीं होता, red level ATM, समझ गए बात, I hope सभी को समझ में आ गया होगा, लबली जी, अमंदिर जी, अनुकृती जी, अनिकेज जी, रंजन जी, सभी ने सही आंसर दिया, बहुत बढ़ी है, क्या बात है, दिखी जब आप आंसर देते हो, तो और मज़ा आता, क्या बात है, चलिए, अगला question, भारत का पहला talking ATM, कहां इस्थापित किया गया था, उने में, कोलकता में, निव डेली, एहमदाबाद, राजकोर, चलिए, भारत का पहला talking ATM, कहां इस्थापित किया गया है, दोस्तों, फड़ा फड़ बताईए, भारत का पहला talking ATM, कहां इस्थापित किया गया है, चलिए, तो भारत का जो पहला talking ATM है वो एहम्दाबाद में स्थापित किया गया था, कहां पर स्थापित किया गया था, एहम्दाबाद में, कहां पर स्थापित किया गया था, एहम्दाबाद में, कहां पर स्थापित किया गया था, एहम्दाबाद में, 2012 में one of the leading public sector bank Union Bank of India पहला भारत में पहला talking ATM एहमदाबाद में लगा पहला point एहमदाबाद is the right answer ठीक है दूसरा 2012 में Union Bank of India के द्वारा इसे एहमदाबाद में लगाए गया ठीक है अभी मैंने आपको Brown Label ATM के बारे में बताया है ठीक है Which among the following is correct about Brown Label ATM Brown Label ATM के बारे में इन मैंसे कौन सा कथन सकते है चलिए फड़ा फड़ बताना है Brown Label ATM के बारे में इन मैंसे कौन सा कथन सकते है फड़ा फड़ बताईए भाई Bank whose brand name is used on ATM takes care of cash management and network connectivity ठीक है These ATM are owned and maintained by the service provider C, both A and B T, easy case और E, none of these तो question number 10 है आपके सामने और आपको आंसर देना है चलिए फड़ा फड़ यहाँ पर सभी ने A answer दे दिया है क्या दे दिया चलिए question number 10 का सही answer देना है भाई सही answer देना question number 10 का तो अभी तक answer अनुकृती जी का आया है अमन्दीप जी का आया है दिसा जी का आया देखे पहला point बिलको सही है अगर आप किसी ATM पे जाते हैं किसी ATM पे जाते हैं और वहाँ पर bank का नाम लिखा है Punjab National Bank ठीक है तो यह पहला point सही है कि bank का brand name होता है ठीक है और bank पूरा ही network बगरा connectivity को bank check करता है यहाँ पर जो service provider होता है वो भी maintain करता है third party है जो service provider होता है क्या होता है service provider क्या होता है service provider जो होता है वो third party होती है क्या होती है third party अगर आप देखते होंगे तो कभी bank की bank की bank को आपने कभी नहीं देगा पैसा डालने आते हुए कभी bank के आदमी को नहीं देखेंगे आप network सही करती है वो third party service provide करती है और own कौन करता है bank ठीक है तो इसका सही answer होगा C is the right answer, बिलको सही है Rajan जी, C is the right answer C is the right answer, Rajan सर का answer बिलको सही है brown level ATM is bank whose brand name is used on ATM take care, cash management and network connectivity these ATM are owned and maintained by the service providers ठीक है तो service provider के दुआरा इसमें क्या दी जाती है, सेवाएं दी जाती है अगला question चलिए, अगला question अब आपके सामने ATM से अलग question आएगा, चलिए is a financial institution through which promoter promoter group will be permitted to set up a new bank, तो आपको बता दें कि अगर कोई नया बैंक बनना है, किसको नय बैंक का license देता है RBI, इन मैंसे उस option को चुनना है, किस company को RBI, नय बैंक का license देता है, ठीक है, नय बैंक का license देता है RBI, चलिए, फड़ा पर बताना है, तो investment company को, loan company को, infrastructure finance company को, या non-operative financial holding company को, चलिए, फड़ा फड़ा आंसर देना है, non-operative financial holding company infrastructure, finance company, loan company, investment company, कौन स्या answer सही होगा, अगर कोई, इन मैंसे किस company को banking का license मिलेगा, इन मैंसे किस company को banking का क्या मिल जाएगा license मिलेगा, फड़ा फड़ा बताइए license किस को मिलेगा, चलिए A, B, C या D, फड़ा फड़ा आंसर दीजे सभी लोगों को आंसर देना है तो यहाँ पर दिसा जी ने D answer दे दिया, non-operative financial holding company, बिल्को सही है NOFHC को banking का license मिलेगा क्योंकि यह क्या है, NBFC non-banking financial company है जो कि आप से क्या करती है non-deposit, यानि यह एक non-deposit, non-deposit non-deposit financial company है, NBFC non-deposit NBFC है और RBI guidelines के नुसार जो license है वो NOFHC को मिलेगा इन में से, ठीक है तो सही answer है D, D, राजन जी इसका सही answer D है D is the right answer, infrastructure finance company को नहीं मिलता है non-operative financial holding company को मिलता है, ठीक है अब non-operative financial holding company कौन सी होती है, यह NBFC होती है, non-banking financial company, NBFC भी दो प्रकार की होती है, एक होती है deposit, कौन सी होती है deposit, जिसमें आप क्या जमा कर सकते हैं, पैसा, एक होती है non-deposit, कौन सी होती, non-deposit जिसमें आप पैसा जमा नहीं कर सकते तो जो non-deposit NBFC होती है इन्हें कहा जाता, NOFHC इन्हें क्या कहा जाता NOFHC तो NOFHC को banking license मिल जाता RBA की तरफ से तो D is the right answer दोस्तों ठीक है अगला question आपके सामने ये राध चलिए question number 12 आपके सामने आ चुका है SIDB was form to promote SIDB का गठन किस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए किया गया SIDB का गठन किस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए किया गया चलिए इन मैसे SIDB का गठन किस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए किया गया agriculture sector, housing sector MSME sector या banking sector फड़ा फड़ सभी दोस्तों को बताना है येस चलिए फटा फट आंसर दीजे दोस्तों, आंसर भी आते रहने चाहिए यार, आंसर slow नहीं होने चाहिए, सिडवी तो सभी ने सुना होगा न, Small Industries Development Bank of India, यह किसको promote करता है, चलिए, किसके लिए finance करता है, agriculture sector, housing sector, MSME या banking, अनुकृति टंडन, provide the right answer, और सबसे पहले आंसर दिया है, MSME, बिल्को सही बात है, well done, बिल्को सही आंसर है, C is the right answer, MSME sector को बढ़ावा देता है, कौन, सिडवी, कौन देता है, सिडवी, अब देखो, सिडवी की अगर बात करें, तो full form क्या होता है, Small Industries Development Bank of India, सिडवी की अगर बात करें, तो इसकी स्थापना का वुईती, 1990 में, और इसका अब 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 एग्री कंचर सेक्टर को बढ़ावा कौन देता है, नबाड, कौन देता है, नबाड, कौन देता है, नबाड, एग्री कल्चर को बढ़ावा कौन देता है नाबाद नैशनल बैंक फॉर एग्री कल्चर एंड रूरिल डवलप्मेंट इसकी स्थापना कभू थी 1982 में ठीक है 1982 में और आपको बता दें इसका हेड़कॉर्टर कहां पे है मुंबई में हाउजिंग फैनेंस के लिए कौन सा बैंक है NHB नैशनल हाउजिंग बैंक ठीक है नैशनल हाउजिंग बैंक और ये स्टैब्लिश कब हुआ था 1988 में और इसका हैड़कॉर्टर कहां पे डेली में, कहां पर है, New Delhi is the headquarter, ठीक है, तो यहां पर देखे, सभी ने answer दे दिया, C is the right answer, अब banking sector को बढ़ावा कौन देता है, RBI, कौन देता है, RBI, RBI कब established हुआ था, 1 April 1935 को, 1 April 1935 को, और इसका headquarter कहां पर है, Mumbai में, कहां पर है, Mumbai में, ठीक, अब एक body और रह जाती है, export और import export और import, export को, बढ़ावा कौन देता है, Exim, कौन सा bank, Exim bank, Export, Import bank, और यह established का भुआ था, 1982 में, कभ भुआ था, 1982 में, और इसका headquarter भी कहां पर है, Mumbai में, कहां पर है, Mumbai में, ठीक है, तो I hope, आपको समझ में आ गया होगा, पूरा concept, इस question का, पूरा question का analysis, post-mortem हो चुका है, चलि BIS में कितने देश सदसे देश हैं, कितने member हैं, चलिए, सीधे सीधे बताइए, कितने member हैं, question number 13, BIS तो सबी लोग जानते है, Bank for International Settlement, जो आपके लिए क्या बनाता है, Basel Norms, जो आपके लिए Basel Norms बनाते हैं, उन्हें कहा जाता है, BIS, या BCBS, ठीक है, या इसी को एक और ना हम से जाना जाता है, BCBS, BCBS क्या होता, Basel Committee for Banking Supervision, ठीक है, तो अब आपको बताना है, अब आपको बताना है, कि बैंक for International Settlement में कितने सदसे देश हैं, how many member countries, चलिए, फटा-फट बताईए, 83-100-120, चलिए, 83-100-120, तो कितने member हैं, फटा-फट बताईए, कितने member हैं, फटा-फट बताईए दोस्तों, कितने member हैं, या आपको फटा-फट बताना है, कितने member है, how many members are there, तो आपको बता दे इस question का जो सही answer है वो है 63 कितने members है 63 members पहले पहले कितने members थे 60 members थे पहले 60 members थे और अब कितने होगा है अब होगा है 63 और 63 जो member होते हैं वो कौन होते हैं या तो किसी भी देश के central bank कौन सा central bank central banks central banks plus monetary authorities कौन सी monetary monetary authorities ठीक है तो आपको बता दे यह इसके member होते हैं तो total संक्या कितनी हैं इनकी total संक्या 63 है कितनी है 63 तो the right answer is 63 B is the right answer B is the right answer दोस्तों इस question का सही answer B है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question की तरफ next question आपके सामने यह रहा चलिए next question आपके सामने यह रहा फड़ा फट next question आपके सामने आ चुका है दोस्तो नेक्स को ¿चयों आपके सामने आ चुका है और आपको देना है answer अब question number 14, what is the purpose of reduction in CRR, अगर CRR को कम किया जाता है, तो इन में से कौन सा प्रभाव दिखाई देगा, which effect shown in market if CRR reduces, okay, चलिए, CRR को अगर reduce किया जाता है, तो कौन सा प्रभाव बाजार पे दिखाई देगा, reduce credit flow, enhance credit flow, enhance availability of cash, और reduce cash transaction, चलिए, यहाँ पर answer दे दिया, राजन जी ने बिलको सही, B is the right answer, बिलको सही, enhance credit flow, देखे, जब भी, एक बात याद रखिएगा, चाहे वो CRR हो, एक लाइन में समझ लीजे, चाहे वो bank rate हो, चाहे वो repo rate हो, चाहे वो reverse repo rate हो, चाहे वो SLR हो, और चाहे वो MSF हो, ठीक है, अगर RBI इन मे किसी में भी, अगर RBI इन में किसी में भी कमी करता है, क्या करता है, कमी करता है, तो market में liquidity, क्या हो जाएगी, liquidity क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और liquidity जब भी बढ़ती है, तो इससे क्या हो जाता, credit flow, क्या हो जाता है, increase हो जाता है, क्या हो जाता, increase, और अगर RBI इन में स किसी में भी क्या कर दे बढ़ात्री कर दे क्या कर दे बढ़ात्री इंक्रीस कर दे क्या कर दे इंक्रीस कर दे क्या कर दे इंक्रीस तो मार्केट में लिक्विडिटी क्या हो जाएगी मार्केट में लिक्विडिटी क्या हो जाएगी माइनस हो जाएगी कम हो जाएगी क्या हो तब credit flow क्या हो जाएगा, credit flow क्या हो जाएगा, credit flow क्या हो जाएगा, reduce हो जाएगा, I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा, सभी को समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया होगा, yes or no, अगर समझ में आ गया हो तो थमसप लगाते जाया करिए, अगर आपको समझ में आ गया हो तो please thumbs up लगा दीजे thumbs up लगा दीजिसे हमें पता चल जाए कि हाँ जो मैंने आपको पढ़ाया वो आपको समझ में आ गया है ठीक है चलिए आगे बढ़ें आगे बढ़ें दोस्तो चलिए भारत में पहली Bima company 18-18 में कहां शुरू की गई चलिए भारत में पहली Bima company कहां इस्टेपलिच की गई first insurance company was established in India in 18-18 18-18 में चलिए फड़ा फड़ाइब आँसर देना है 1818 में भारत की पहली पहली insurance company कहां स्टेपलिच की गई चलिए फड़ा फड़ाइब आंसर देना है फटा फटा आंसर देना है दोस्तों तो भारत की पहली भारत की पहली वीमा कमपनी कहां established की गई यह आपको बताना और यहाँ पर universally proportional है यस बिलकुल universally proportional है अनुकृती जी बिलकुँ सही का आपने मॉन्डरी पालिसी में universally proportional है बिलकु सही है कोलकता is the right answer बिलकुँ सही अठारा सो अठारा में ओरियंटल लाइफ इंसोरेंस ओरियंटल लाइफ इंसोरेंस इस्टेबलिस की गई इसके बाद 1823 से 1829 ठीक है एक कंपनी और मार्केट में आती जिसका नाम था बॉम्बे मूच्वल लाइफ असोरेंस कंपनी Montree Fund का मुख्याल है कहां पर है जिनेवा वासिंग्टन पेरेस लंदन चलिए फड़ा फड़ा आंसर दीजे भाई सभी दोस्तों को आंसर दे रहा है आई एमेप का हेड़कॉर्डर कहां पर है question बहुत आसान है लेकिन इसका explanation bomb है ठीक है question बहुत आसान है लेकिन explanation bomb है ठीक है तो हम आपको बता जें इसका explanation अच्छा है जो मतलब आपके exam के लिए important point सभी cover हो जाएंगे यहाँ पर सभी ने जिनेवा आंसर दे दिया अनुकृति जी आई एमेप पूचा गया international monetary fund आई एम एफ आई एमेप पूचा गया है चलिए तो यहाँ पर Washington DC is the right answer सही answer है Washington DC देखिए सभी लोग फिर समझ लीजे मैं आपको एक line में समझा देता हूँ एक line में World Bank और IMF एक line में समझ लीजे Second World War Second World War सभी ने सुना था Second World War World War खतम हुआ था ठीक तो जब Second World War खतम हुआ था तो सब जगा क्या हो चका था तहस नहस तहस नहस तहस नहस तहस नहस का मतलब क्या है क्या हो चुकी था धी दुसमनी समझ लीजे सभी लोग समझ लीजे तो यहां पर इसके बाद क्या हुई ब्रिटिन बूट समिट हुई, कौन से हुई, ब्रिटिन बूट समिट, ठीक है, ब्रिटिन बूट समिट हुई, और ब्रिटिन बूट समिट में क्या हुआ, यहां पे दो जुड़वा बहने पैदा हुई, दो जुड़वा बहने, कैसी बहने, जुड़वा बहने, दो जुड गया कि आपको क्या करना है development तहस नहीं सही करना है तो क्या देना पड़ेगा development ठीक है तो world bank जो पैसा देता है वो किसके लिए देता है development के लिए IMF जो पैसा देता है वो किसके लिए देता है trade के लिए किसके लिए trade के लिए जब trade में difference आता है तो balance of payment कहा जाता है और balance of payment के लिए जो उधार लेते हैं bank, देश, वो IMF से उधार लेते हैं, ठीक है? अब देखो, दोनों जुडबा बेहने, तो एक जगा पैदा हुई होगी तो इसका headquarter, दोनों का headquarter कहाँ पे है, दोनों का headquarter कहाँ पे है Washington DC, कहाँ पे है 1945 में, कब establish हुआ, 1945 में IMF को establish किया गया तारीक थी 27 दिसंबर कौन सी तारीक थी 27 दिसंबर, ठीक है? अब देखो, इसकी जो chairperson है, chairman, chairperson है जो chairperson है, उनका नाम है Kristalina, क्या नाम है? Kristalina Georgieva Kristalina Georgieva अब ये कहाँ से आती है? बुलगारिया से कहाँ बुलगारिया से ठीक है? IMF की जो currency होती है, क्या होती है? जो currency होती है, जिसको लोग उधार लेते हैं उसे कहा जाता है SDR, क्या कहा जाता है SDR, SDR क्या होता है Spatial Drawing Rights Spatial Drawing Rights का मतलब क्या? ये कोई note नहीं है ये आपको कितना loan मिलेगा वो एक quote special drawing rights यानि पैसा निकालने का बिसे सदिकार इसी को कहा जाता है paper gold क्या कहा जाता है paper gold yes paper gold कहा जाता है इसी को कहा जाता है basket of currency क्या कहा जाता है basket of currency कहा जाता है currency कहा जाता है और इसी को कहा जाता है book keeping entry क्या कहा जाता है bookkeeping entry अब देखो आपके exam में question कैसे आता है ये समझ लीजिए आसे एक question आ सकता है ठीक है अब देखो अब आपसे पूछा जाएगा कि SDR का full form क्या है SDR का full form तो आप बता दोगे special drawing right वो पूछेगा SDR को इन में से किस नाम से जाना जाता है किस नाम से जाना जाता है किस नाम से जाना जाता है ये सब नाम जो है इनको आप use कर लोगे ठीक है फिर वो आपसे पूछ सकता है एक और IMF से एक और question पूछ सकता है IMF में कितनी currency हैं कौन-कौन सी currency हैं तो जो कौन-कौन सी currency इनी को कहा जाता है basket of currency यानि एक ऐसी basket जहां पर कौन-कौन सी currency इसमें आप उधार रहे हैं चलिए अगला question आपके सामने यह रहा हैं तो इस बिवस्था को आम तोर पर किस नाम से जाना जाता है वें जाना जाता है तो उस अरेंजमेंट को क्या कहा जाता है चलिए पड़ा पड़ा आंसर दीजे इस question का answer 17 मा question बहुत important है और इसको पूरी तरह से आपको हम समझाएंगे सत्रमा question बहुत important है पूरी तरह से आपको समझाएंगे चलिए फड़ा फड़ा आंसर देना है दोस्तों सभी दोस्तों को फड़ा फड़ा आंसर देना है चलिए फड़ा फड़ा आंसर दीजे तोसी जैसवाल जी आ गए है और यहाँ पर C बिलको सही आंसर दे दिया है C राजन जी ने भी C बिलको सही आंसर दे दिया consortium बिलको सही आंसर है consortium is the right answer very right very right answer चलिए very right बहुत बढ़िया अब आप मैंसे हमें यह बता दीजे देखे आप मैंसे यह बता दीए किस को consortium के बारे में नहीं पता है चलिए तीन वर्ड होते है consortium होते है consortium होते है syndicate होता है और multiple banking होता है syndicate होता है multiple banking होता है फड़ा फड़ बताए consortium syndicate multiple banking कितने लोगों को नहीं पता है फटापड बताईए कितने लोगों को नहीं पता है कितने लोगों को नहीं पता है तो मैं आसान सब्दों में आपको इसका difference बता दूँगा आसान सब्दों में इसका difference बता दूँगा दोस्तों आसान सब्दों में इसका difference आपको बता दूँगा कोई व्यक्ति है या कोई कंपनी है ठीक है अगर या तो कोई व्यक्ति है या कोई कंपनी है ठीक इन्हें क्या चाहिए यह क्या है बॉरोवर है ठीक है बॉरोवर है या ध्यान से समझेगा यह क्या है बॉरोवर है ठीक है यह क्या है बॉरोवर है अगर इन्हें पैसा चाहिए कि मान लीजे इने चाहिए 1000 करोड का इनका कोई project है, कितने करोड का, 1000 करोड का कोई project है, ठीक है, इसके लिए इने borrowing करना है, ये अपने bank के पास गया, किसके पास गया, अपने bank के पास, और अपने bank से इसने क्या कहा, कि हमें क्या दे दीजिए, loan दे दीजिए, क्या दे दीजि किसी दूसरे bank से, क्या करेगा, वो किसी दूसरे bank को भी इसमें introduce करेगा, ठीक है, समझ में आई बात, फिर किसी तीसरे bank को भी introduce कर सकता है, और ये सभी bank, ये सभी bank मिलके, क्या कर देंगे, इसको 1000 करोड finance कर देंगे, कितना कर देंगे, 1000 करोड finance कर देंगे, इसे कहा जाता है syndicate क्या कहा जाता है, syndicate loan, क्या कहा जाता है, syndicate loan, क्या कहा जाता है, syndicate loan कहा जाता है, समझ में यह बात, इतना समझ में आ गया, yes or no, पड़ा पड़ बताइए, इतना समझ में आ गया, yes or no, syndicate loan समझ में आ गया, जब किसी एक project के लिए, एक project के लिए, एक project के लिए, multiple bank, multiple, multiple bank, multiple bank, जब पैसा उधार देते हैं, तो इसे कहा जाता है, syndicate, syndicate समझ में आ गया, yes or no, फड़ा फड़ बताईए, syndicate समझ में आ गया, syndicate समझ में आ गया, syndicate समझ में आ गया, एक आता है consortium क्या आता है consortium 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 और दूसरा आता है multiple banking क्या आता है multiple banking ठीक है multiple banking consortium loan और multiple banking इसके अंदर आता है ठीक है इतना समझ में आ गया इतना समझ में आ गया यानि जब भी ऐसे loan दिया जाएगा तो इसे क्या कहा जाएगा syndicate loan कहा जाएगा इनकी क्या होती है इनकी एक sell होती है कौना सी sell होती है इनकी syndicate loan syndicate sell होती है क्या होती है syndicate sell söz का मतलब expressed department होता है जो अलग-अलग banking गोसको contact करता ठीक है अब जब अलग-अलग banking क designers करेगा तीनों बैंक मिलके पैसा कितना एकठा कर देंगे, एक हजार करोल, ठीक है, एक हजार करोल, और एक हजार करोल इनको देंगे, और इसको lead कौन करेगा, इसको lead करेगा वो bank, इनको lead कौन करेगा, lead वो bank करेगा, जो सबसे ज़्यादा पैसा देगा, high पैसा देगा high money देगा high money देगा जो bank वो इनको क्या करेगा lead करेगा क्या करेगा lead और rate of interest common होगा rate of interest कैसा होगा interest common होगा interest भी कैसा होगा common होगा ठीक है common होगा कैसा होगा common होगा ठीक तो ये सभी bank मिलके एक common माल लीजे 9% पे इसको लोन दे दिया, 9% पे लोन दे दिया, सभी बैंकों ने मिलके, ठीक है, तो lead वो बैंक करेगा, जिसका सबसे जादा पैसा इसमें लगा होगा, माल लीजे 1000 करोर में 500 करोर इस बैंक ने दिया, 200 करोर इसने दिया, और 300 करोर इसने दिया, तो जब एक common statement ज contact करे, A bank से contact किया, उसने B से contact किया, C से किया, तीनों ने अलग-अलग loan दे दिया, और अलग-अलग क्या हुआ, अलग-अलग loan दिया, और अलग-अलग rate of interest हुआ, क्या हुआ, rate of interest भी कैसा हुआ, अलग-अलग हुआ, तो जब loan अलग-अलग, interest अलग-अलग, यानि individual हर एक bank स तो इसे कहा जाता है multiple banking समझ में आई बात तो जैसे देखो आप reasoning पढ़ते होगे reasoning आप पढ़ते हैं कि नहीं reasoning आप पढ़ते होगे तो इसमें silox पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं सिलोलिज्म पढ़ते हैं कि नहीं silox में क्या कहते हैं all are B समझ गए बात तो ब क्या हुआ यहां पे syndicate loan syndicate loan कौनसा हुआ syndicate loan और composer T.ि यम क्या हुआ consortium, समझ गए बात और C क्या हुआ, multiple banking क्या हुआ, multiple banking समझ गए बात, yes or no इतना समझ में आ गया, yes or no अगला question आपके सामनी ये रहा left का अर्थ क्या है left का अर्थ क्या है, left left क्या होता है, left क्या होता है ये आपको बताना है, what is the left what is the left what is the left what is the lab फटाफट बताईए what is the lab सभी को बताना है दोस्कों कि lab क्या होता what is the full form of lab lab का full form होता है liquidity adjustment facility liquidity बिलको सही है बिटा जब भी आप क्या पढ़ते हो जब भी आप क्या पढ़ते हो रैपो रेट पढ़ते हो या reverse रैपो रेट पढ़ते हो रैपो रेट पढ़ते हो जब भी reverse रैपो रेट पढ़ते हो रैपो रेट और reverse रैपो रेट पढ़ते हो तो मार्केट में liquidity को inject करने के लिए क्या करने के लिए inject करने के लिए use किया जाता है रैपो आपरेशन और मार्केट से liquidity को absorb करने के लिए absorb करने के लिए use किया जाता है reverse repo operation तो इसका जो combination होता है इसे कहा जाता है left liquidity adjustment facility और इस सेबा को R.E.B. ने सन 2000 में introduce किया था कब introduce किया था 2000 में ठीक है समझ गए year 2000 18 का D is the right answer 18 का D is the right answer 18 का D is the right answer ठीक है D is the right answer अगला question आपके सामने ये रहा चलिए अगला question आपके सामने ये रहा फड़ा फट सभी को answer देना है सभी लोगों को answer देना है अगला question आपके सामने ये रहा चलिए एक बाड़िजिक bank को देश के प्रते अगनी bank के रूप में नामिक किया जाता है तो आपको बताना है जो लीड बैंक होता है क्या होता है लीड बैंक होता है वो किस लेबल पे लीड करता है किस लेबल पे लीड करता है जोन वाइस करता है तालुका वाइस करता है डिस्टिक वाइस करता है या पंचायत वाइस लीड बैंक बनाया जाता अगला question आपके सामने आ चुका है, लीड बैंक किस आधार पे बनाया जाता है, और यहाँ पर C answer दे दिया district, अनुकृती मेंने बिलकु सही answer दिया है, right answer is C, दिसा जी ने भी C answer दे दिया है, दिसा में बहुत दिनों बाद दिख रही हैं, और बिलको सही आंसर दे रही है, बहुत बढ़ी है, क्या बात है, अनुकृती जी ने C आंसर दिया, बिलको सही है, district is the right answer, district is the right answer, राजन जी ने भी C आंसर दिया, बिलको सही आंसर है, चलिए, अगला question, which of the following is not managed by the RBI for India, भारत में RBI इन मैंसे किसको manage नहीं करता है, भारत में RBI इन मैंसे किसको manage नहीं करता है, फड़ा बढ़ा आंसर दिये, 19 का C, बिलको सही है, मंदीप सर, 19 का C is the right answer, अगला question है, 20, question number 20, which of the following is not managed by the RBI for India, अगला question है, B, stock exchange, well done, क्या बात है नुकृती, मैं बलको सही answer दिये आपने, तो stock exchange को regulate कौन करता है, C, कौन करता है, C, क्योंकि this is the part of capital market, कौन सा part है, capital market, capital market को regulate कौन करेगा, capital market को regulate करता है, C, Securities and Exchange Board of India, इसकी स्थापना 1988 में हुई थी, लेकिन government के द्वारा, C, B, act, pass किया गया, जब इसको C, B, act, pass किया गया, कौन सा act, C, B, act, pass किया गया, 1992 में, तब इसकी स्थापना मानी जाती, तो आपकी अगर exam में question आ जाए, exam भी, कि C, B, कब establish हुआ, तो आप answer क्या लगाएंगे, 1992 is the right answer, 1988 सही answer नहीं होगा, ठीक है, समझ गए बात, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, well done, क्या बात है, तो यह था आज का session दोस्तों, जहाँ पर आप class पढ़ हैं, और मेरा plus course join करना है, तो आपको ARS50 code का use करना पढ़ेगा, और यहां से आपको मिलेगा 10% का discount, अगर आपको कुछ inappropriate लगता है, तो आप description में link है, वहाँ पर report कर सकते हैं, और अगर आप सही पाए जाएंगे, तो आपको मिलेगा Amazon gift voucher, ठीक है, इसके बाद अगर आपको हमारा session अच्छा लगा हो, तो please session को like करिए, session को share करिए, और हमारे channel Let's Crack Bank exam को subscribe करिए, इसी के साथ हम आप से लेंगे विदा, good night, sabba, care, और हम आप से मिलेंगे कल morning ATM पर daily current efforts की class में, so thank you